वाह क्या बात है, मजा ही आ गया, एकदम सही किया भाई, बोले तो एकदम मजा ही आ गया है। यही होना चाहिए था इसके साथ में, औरत होकर के और मार मर्दों पे हाथ उठा, यही था 22 थप्पड़ का जवाब। अब जाकर के सही सलूक हुआ है इन औरतों के साथ में। लड़की है मतलब क्या कुछ भी कर लेगी। सो गाइज अभी एक नई न्यूज निकल करके सामने आई है जिसको देख करके मतलब आपका दिल दहल जाएगा। और जो 22 थप्पड़ की कहानी थी ना भाई, जहां पे Lucknow Girl ने एकदम शहादत अली के कान पे जड़ दिया था 22 थप्पड़, और उसके बाद से हम सब के सब सपोर्ट में उतर गए थे क्योंकि सही और गलत की बात हो रही थी। मेल और फीमेल की बात तो बाद में आई क्योंकि वो लड़की होने का पूरा फायदा उठा रही थी, और शहादत अली ने जो है अपने ईगो को कंट्रोल किया और पूरे तरह से जो है वो 22 थप्पड़ चुपचाप खा गया और उसके बाद से जाके दरवाजा खटखटाया कानून का। और शहादत अली की इसी हरकत के वजह से लोग जो है उनको सपोर्ट करने आए कि भाई इनको एक सही शिक्षा मिली है कि एक औरत के साथ में कैसे पेश आना चाहिए। भले से आप सही हो, सामने वाली कितनी भी गलत हो, लेकिन आप उस पर हाथ नहीं उठा सकते। और इस चीज के लिए जो है हम सभी ने तहे दिल से उनकी रिस्पेक्ट की और सल्यूट भी। लेकिन अभी जो न्यूज निकल करके सामने आई है, जो वीडियो आपको देखने को मिल रहा है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में देखोगे दो लड़की देखी जाएगी जो कि एक शादीशुदा है और एक शायद अनमैरिड है, और उनके सामने में दो मेल खड़े रहते हैं जो कि भाई खुलेआम कहते हैं कि मार के बता। और फिर जो शादीशुदा महिला होती है उसके हाथ उठाने से पहले ही अनमैरिड लड़की जो है वो सामने आ जाती है डंडा लेकर के और दनादन तीन चार डंडे मार देती है, जिसके जवाब में सामने वाला लड़का नहीं, I think आदमी की उम्र में आ चुके हैं, तो वो आदमी जो है दनादन दनादन 22 थप्पड़ से भी ज्यादा जड़ देता है। और जड़ने का जो तरीका रहता है वो थप्पड़ नहीं रहता है, झोटा पकड़ के मतलब इतना थप्पड़ मारता है कि मारते मारते वो औरत गिर जाती है। वहीं पे जो तीसरा बंदा रहता है जो कि दुकान के अंदर में है, वो भाई साहब वीडियो लेते रहते हैं, और साथ वाला जो बंदा रहता है मतलब जो दूसरा बंदा रहता है वो दूसरी लड़की पर अटैक करना शुरू कर देता है और इतना लथाड़ते हैं कि जमीन चटवा देते हैं। और उसके बाद से जो है अगला शॉट आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो में कि वो दोनों मार खाने के बाद सड़क पे वो जा रही है। सबसे पहला सवाल कि ये था क्या, ये अटैक क्यों हुआ, वो दोनों फीमेल डंडा लेकर के क्यों उसको धमकाने लग गई थी, और सामने वाला भी बड़े चौड़ के साथ में कह रहा था कि हिम्मत है तो मार करके बता। अब जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि उसमें वो कह रही है कि कमेंट कैसे पास किया, जिससे यही निकल करके सामने आता है कि भाई शायद उन मेल जो दो मेल जो खड़े थे उन लोगों ने मिलकर के इन दोनों पे कोई कमेंट पास किया, जिसके बदले में ये दोनों फीमेल जो है चढ़ जाती है, और जो कि एक हद तक सही भी है कि भाई आपको बीच रास्ते में चलते वक्त में अगर कोई छेड़ देता है, कुछ कमेंट पास करता है, आपको एक बार जो है उसका विद्रोह करना चाहिए और उसके ऊपर में अपना एक एक्शन दिखाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे मेन सीन ये था कि यहाँ पे एक ना एक बार उन्होंने भी सोचा कि मैं लड़कियों में कुछ भी कर सकती हूँ। दूसरा ये कि सामने वाला आदमी जो है इस बात पे ट्रिगर हो गया कि वो मारेगी तो मैं क्या छोड़ दूंगा। और लास्ट जो इंसिडेंट हुआ, यानी Lucknow Girl ने जो किया था कि भाई 22 थप्पड़ जड़ दिया था, उसके एवज में जो है अभी जितने भी मतलब मेल है वो पूरे बौखलाए हुए और बस इसी इंतजार में थे कि भाई कभी किसी दिन ऐसा मौका मिले तो हम भी जड़िया देंगे। अगर ये परसेप्शन आपके दिमाग में चल रहा है कि यही हुआ है तो भाई ऐसा नहीं है, जहां तक मेरी जानकारी है ऐसा नहीं है। लड़कियां जो है उस दुकान में कुछ भी खरीदने के बाद वापस करने के लिए नहीं गई थी और दूसरी चीज कि भाई वो दुकान में ही नहीं गई थी, उनको जाते वक्त में छेड़ा गया और उसके बाद से जो है उसके प्रोटेस्ट करने के लिए वो दोनों सामने खड़ी हो गई और सोचा कि मारेंगे पकड़कर। अब इसके एवज में जो है सामने वाला बंदा इस चौड़ में आ गया कि वैसे भी पूरी इंडिया जो है सपोर्ट कर रही थी शहादत अली को, तो अभी हम अगर कुछ करते हैं तो लोग हमें ही सपोर्ट करेंगे, और यही सोच करके बहुत बुरी तरह से लथाड़ दिया। इस तरह से लथाड़ा कि खूनम खून भी हो गई, झोटा वोटा पकड़ करके मारना मतलब आप समझ रहे हो। ये सभी चीजों को देख करके बस एक ही चीज दिमाग में आ रहा है कि Lucknow Girl के टाइम में भी पब्लिक सिर्फ खड़े होकर के देख रही थी, मजे ले रही थी और Video बना रही थी। उस Video को पोस्ट कर दिया गया, उसके ऐसे लोगों के रिएक्शंस जब निकल करके सामने आए तो सबने ट्रेंड चलाना चालू कर दिया, जो सही है उसको इंसाफ मिलना चाहिए, जो गलत है उसको पनिशमेंट मिलना चाहिए। यहाँ पे भी सेम चीज हुआ है, लेकिन एक बार शहादत अली के टाइम पे भी जैसे एक बंदा आगे बढ़ा था, यहाँ पे भी एक बंदे को आगे बढ़ना चाहिए था। अब ये क्यों नहीं बढ़े, उसके पीछे का रीजन ये है कि जो दो बंदे मिलकर के इनको छेड़ रहे थे वो कहीं ना कहीं पॉलिटिशियंस के साथ में अपना कुछ ना कुछ तामझाम रखे हुए थे और उनको पता था कि हमें पूरा सपोर्ट मिलेगा, भले से पब्लिक से हो या फिर पॉलिटिकली हो, दोनों साइड से मुझे पूरा सपोर्ट मिलेगा और इस वजह से ये कर गए। और वहां पे जितने भी लोग खड़े थे उनमें से सभी लोगों ने Video बनाना बहुत आसान समझा, पर उनके बीच में जाना नहीं। तो अभी यही कंक्लूजन निकल करके पूरा सामने आ रहा है। अब जो Video पोस्ट हुआ है और जो अभी वायरल हो रहा है, इसके आगे और पीछे का कोई भी स्टोरी नहीं दिखाया जा रहा है। बस जहां से आप Video देख रहे हो और जितना मैंने बताया है वही अभी तक समझ में आ रहा है, अभी भी रियलिटी नहीं निकल करके आ रही है। अब अगर कुछ लोगों का मानना यह है कि लड़कियां जब ऐसे करेंगी तो लड़कों का भी व्यवहार ऐसे ही होगा, तो भाई हम लड़के लोग इतने भी कमजोर नहीं हैं, इस चीज को शहादत अली ने साबित कर दिया है और वो अभी भी डटे हुए हैं। वो बात अलग है कि प्रियदर्शिनी ने जो है उनको भाई बनाने का सोच लिया है और कहा है कि मैं राखी लेकर के इंतजार कर रही हूं, आप मेरे घर पे आ जाओ, मैं आज से आपकी बहन और आप मेरे भाई। सोचो अगर वो भाई बना और अगले रक्षाबंधन को अगर सही गिफ्ट नहीं दिया तो 22 थप्पड़ 22,000 थप्पड़ भी हो सकते हैं। I am very sorry कि इस मुद्दे के ऊपर मैंने जोक मारा, लेकिन सच बताऊं तो जोक तो यार प्रियदर्शनी ने मारा है, मतलब जिसके साथ में आपको अपना सब कुछ खत्म करना है, आप सॉरी नहीं बोलना चाह रहे हो, आप उल्टा उनको घर बुला करके कहना चाह रहे हो तुम मुझे अपनी बहन बना लो। इंसाफ हो गया। What's your take, please do comment. आपकी क्या राय है, आप इस Video के बारे में क्या सोचते हो? और जो लोग बेबाक तरीके से जाकर के उस Video के नीचे में लिख रहे हैं कि एकदम सही हुआ है, हेवी ड्राइवर है, जो भी चीजें मैंने स्टार्टिंग में कही है, क्या आप भी वैसा सोचते हो? प्लीज यार कमेंट करके जरूर बताना। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो। मिलूंगा नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए thank you, tata bye, sayonara and hasta la vista.